Hello and welcome to Indian kitchen recipes. आपको कौन सा Halwa ज़्यादा पसंद है, sooji का, आटे का या besan का? मुझे तो तीनों ही बहुत पसंद हैं। तो चलिए आज एक ऐसा Halwa बनाते हैं जिसमें तीनों का टेस्ट हमें एक साथ मिल जाए। तो आज हम बना रहे हैं थ्री इन वन Halwa. आइए देखते हैं इसे बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले हम लेंगे आधी कटोरी sooji, वन फोर्थ कटोरी besan और वन फोर्थ कटोरी आटा। तो ये तीनों ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अगर हम मिला दें तो हो गया एक कटोरी। इसके साथ हम ले लेंगे एक कटोरी घी, एक कटोरी चीनी और कुछ स्ट्रैंड्स हम ले रहे हैं केसर के, जिसमें हम थोड़ा सा गर्म दूध डाल के अभी थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि केसर का सारा असर इस दूध में आ जाए। थोड़े से बादाम यहाँ पर मैंने बिल्कुल बारीक काट लिए हैं, इन्हें भी हम यूज़ करेंगे। अब बारी है हमारे लिक्विड इंग्रेडिएंट्स की। दो कटोरी हम दूध ले रहे हैं और एक कटोरी हम लेंगे पानी। सबसे पहले एक पैन में मैंने दो कटोरी दूध ले लिया है। अब इसके साथ मैं इसमें एक कटोरी पानी भी डाल दूंगी और इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी चीनी। हमें चीनी, दूध और पानी का एक सिरप तैयार करना है। इसमें मैं केसर भी अभी डाल दूंगी जो हमने दूध में भिगो के रखा था। इसे हम मीडियम फ्लेम पर तब तक पका लेंगे जब तक ये सारी चीनी इसमें घुल ना जाए। अब हम एक कढ़ाई में घी डाल रहे हैं। घी को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, पिघल जाएगा, तो हम इसमें अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करना शुरू करेंगे। घी अच्छी तरह पिघल गया है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधी कटोरी sooji, वन फोर्थ कटोरी besan, वन फोर्थ कटोरी आटा। इन्हें अलग अलग भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सब कुछ एक साथ ही डालकर भून सकते हैं। इसे लगातार चलाते हुए हमें बिल्कुल स्लो फ्लेम पर भून लेना है अच्छी तरह से। इसमें हमें बारह से पंद्रह मिनट लग जाएंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे भुन चुके हैं, इसमें बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब हम इसमें दूध और चीनी का जो हमने सिरप तैयार किया था वो डाल रहे हैं। ध्यान रखना है इसे डालते हुए लगातार हिलाते रहना है ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्प्स ना पड़े।
देखिए, इसे लगातार हिलाने से इसमें एक भी लंप नहीं आया है। बिल्कुल यही स्मूथ टेक्सचर हमें चाहिए। सिरप ऐड करने के बाद भी आप इसे लगातार हिलाते रहें, ये गाढ़ा होने लगेगा। अब हम यहाँ पर आधे बादाम अभी डाल रहे हैं और आधे हम गार्निश के लिए बचा के रखेंगे। दो मिनट में ही ये Halwa बिल्कुल गाढ़ा हो गया है। देखिए कितनी अच्छी रिबन कंसिस्टेंसी बन गई है। अब हम गैस बंद कर देंगे क्योंकि थोड़ा ठंडा होकर भी ये और गाढ़ा हो जाएगा। अब इसे मैं एक स्टील के बड़े बाउल में निकाल रही हूँ। इसे सर्विंग के लिए पहले मैं इस बाउल में निकालूंगी और एक स्पून की हेल्प से इसे दबाकर अच्छी तरह सेट कर लूँगी। देखिए, इस तरह मैंने इसे सेट कर लिया है। अब एक सर्विंग प्लेट को इसके ऊपर उल्टा करके मैं ये Halwa इस तरह से निकाल लूँगी। रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को Subscribe ज़रूर करें, वीडियो को Like करें, Share करें और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।